एक और रिसर्च बता दूँ मज़ा आएगा आपको सुन के।
चलो।
हाँ ये जो है ना वो अंकल है ना अपने जेरोमी पावेल साहब उनको समझाने के लिए एक रिसर्च लाए हैं वरुण।
हाँ।
वरुण कुछ कहना चाहते हैं पावेल साहब को। वरुण क्या कहना चाहते हैं आप उन्हें?
जी मैंने तो पहले ही कह दिया था कि पेट दर्द के लिए सर दर्द की दवा दे रहे हैं।
हाँ। हाँ एग्जैक्टली बिल्कुल। अब जरा विस्तार से समझाइए डॉक्टर कौन है जिसने ऐसा कहा है?
हाँ। हाँ तो <laughs> अनिल जी अब ये डॉक्टर जो है वो यूनाइटेड नेशंस है।
हाँ।
बेसिकली हम यूनाइटेड नेशन की तरफ़ से देखते हैं कि इस तरह के बयान आते नहीं है लेकिन उन्होंने जो ग्लोबल इकोनॉमिक पे जो सालाना रिपोर्ट है वो जारी की है और उसमें उन्होंने एक तरफ़ से आप बोले तो इनको फटकार लगाई है कि भाई अब आप अपना रेट हाइक का जो सिलसिला है उसको बंद कर दीजिएगा।
जी।
इन्होंने सिर्फ़ फेड को नहीं बल्कि दुनिया भर के जो बैंकर्स है Central bank है उनको कहा है कि जो रेट हाइक आप लगातार करते जा रहे हैं उससे दुनिया भर की ग्रोथ जो है उस पर काफी असर पड़ता है। लगातार ब्याज दर में बढ़ोतरी के चलते दुनिया भर में मंदी जो है वो आ सकती है। सिर्फ़ मंदी नहीं एक लंबे समय के लिए अगर आप देखेंगे तो स्टैगफ्लेशन की सिचुएशन जो है जो ऑलरेडी ऑलमोस्ट है वो आगे काफी लंबे समय तक चल सकती है अगर इसी तरह से रेट हाइक होते गए तो। इनफैक्ट जो बढ़ोतरी कर रहे हैं फेड उसके चलते सबसे ज्यादा इंपैक्ट अगर कहीं होगा तो जो विकासशील देश है वहाँ पे सबसे ज्यादा इंपैक्ट होते हुए दिखाई दे सकता है। ब्याज दर में बढ़ोतरी का जो सिलसिला इन्होंने शुरू किया है बेसिकली UN का यह कहना है कि आपको जो सप्लाई साइड इश्यू है उसको टारगेट करना चाहिए, जो एनर्जी या फिर फ़ूड का इश्यू है उसको टारगेट करना चाहिए, ना ही कि सप्लाई साइड इश्यू को डिमांड साइड इश्यू से कम करना चाहिए। ये आपकी सबसे बड़ी दिक्कत है और उसको फेडरल या फिर कोई भी जो Central bank है उनको दूर करने के लिए अलग से आपको तरीके लेके आने चाहिए। सिर्फ़ यही नहीं, इन्होंने एक डेटा भी दिया है कि फेड अगर एक परसेंट भी रेट हाइक करता है तो इससे विकसित देशों की जो जीडीपी है उसमें आधा परसेंट की और जो विकासशील देश है या फिर जो अंडर डेवलप्ड देश है उनके जीडीपी में करीब 0.8 परसेंट के आसपास की गिरावट होती है। और अब तक फेड ने जो रेट हाइक किए हैं उसके चलते ओवरऑल इकोनॉमीज जो है उसमें 360 बिलियन डॉलर के आसपास का नुकसान जो है वो हो चुका है। इसके लिए UN कह रहा है कि भाई अब बस करो।
अच्छा सीधा सीधा फेड को ही बोला है ना?
सीधा फेड को बोला अनिल जी।
बहुत ही बढ़िया। मसीह साहब विशेष टिप्पणी दीजिए आपकी।
अनिल जी चार चाँद लग गए। मैंने तो फेड को कहा कहते हो तो जी और हम आ जाते हैं। <laughs> जो आपकी मुश्किलें हैं वो भी हल कर देते हैं।
हाँ।
क्योंकि सारा दुनिया इसी से जूझ रहा है कि क्या Fed and your credibility is at stake not because you missed inflation on the upside you are missing it on the downside.
Exactly.
And growth which doesn't come easy growth comes at a premium you are killing that. So try and balance out so that other asset classes don't get so badly collaterally affected.
हमारे पास सर एक बहुत मज़बूत आदमी है जिसको फेड चेयरमैन हम बना सकते हैं हम बनाएँगे नहीं। बग्गा साहब।
हम्म
हाँ क्योंकि बग्गा साहब की हमें ज़्यादा ज़रूरत है तो हम क्या करेंगे फेड का सलाहकार ज़रूर बना सकते हैं।
हम्म यस सर
क्यों? और जो और अच्छा बग्गा साहब से देखिए क्या टीम देखो सर हमारी टीम देखो।
अभी बग्गा साहब का नाम लिया, गुरुवार सुबह 11 बजे एबी ऑफ ग्लोबल मार्केट, बग्गा साहब के साथ हमारा आधा घंटे का विशेष शो जो मंथली शो है, सुबह 11 बजे मिस मत कीजिए।
तैयार।
तो मतलब जो सटीक और सही एनालिसिस, मैं, मैं गारंटी से बोल सकता हूँ दीप, इतने तो डेटा है ना फेड चेयरमैन को भी याद नहीं होंगे जितने बग्गा साहब को है।
हम्म करेक्ट नहीं होंगे। करेक्ट सर, एब्सोल्युटली।
वो चलते फिरते एनसाइक्लोपीडिया है एकदम।
हम्म।
अनिल जी, एक तो बात माननी पड़ेगी कि कुछ हमारा भी असर पड़ता है फेड पे और शेयर बाजार की मूवमेंट जो आपको दिख रहा है।
पड़ता है बिल्कुल
हाँ? ऐसे नहीं आपको बोला था कि
सर, वहाँ ज्यादा पड़ता है, अपने यहाँ तो फिर भी कम पड़ता है।
और पैसा बनाना, बोलना और पैसा बनाना बड़ा आसान नहीं है सर, ये तो आप मानते हो, लेकिन अगर आप इन्वेस्टेड हो तभी कमाओगे।
दोनों काम मुश्किल है। करेक्ट।
The beauty of investment is not that Rakesh Jhunjhunwala ji could hold on to Titan, is it?
मतलब आप ये कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि बाहर से अगर आप देखोगे थिएटर के बाहर से तो खाली पोस्टर ही देख पाओगे, और टिकट खरीद के अंदर जाओगे तो पिक्चर दिखेगी।
अरे कितनी मेहनत और कितनी मेहनत कर ले दीपांशु की कि कर ले शादी भाई।
Let's change the topic. <laughs>